पाठ तेरह, मिर्च का मज़ा। आइए इस पाठ के प्रश्न और उत्तर का अभ्यास करते हैं। पहला प्रश्न, कैसे समझाओगे? काबुली वाले को सब्ज़ी बेचने वाली की भाषा अच्छी तरह समझ नहीं आती थी, इसीलिए उसने अपनी बात समझाने में बड़ी मुश्किल हुई। चलो देखते हैं तुम अपनी बात बिना बोले अपने साथी को कैसे समझाते हो। नीचे लिखे वाक्य अलग-अलग पर्चियों में लिख लो। एक पर्ची उठाओ और अब यह बात तुम्हें अपने साथी को बिना कुछ बोले समझानी है। नीचे दिए कुछ वाक्य हैं, इसको हम पर्चियों में लिखेंगे। तो इस उत्तर का अभ्यास आप अपनी क्लास में अपने साथियों के साथ करेंगे। बिना बोले अपने आव भाव से आपको इन वाक्यों को अपने साथियों को समझाना है। तो इसका उत्तर आप स्वयं करेंगे। अगला प्रश्न, सही सवाल। काबुली वाले ने कहा, अगर यह लाल चीज खाने की है तो मुझे भी दे दो। सब्जी बेचने वाली ने कहा, हाँ ये तो सब खाते हैं, ले लो। इस तरह बेचारा काबुली वाला मिर्च खा बैठा। तुम्हारे हिसाब से काबुली वाले को मिर्च देखने के बाद क्या पूछना चाहिए था? तो इसका उत्तर है, काबुली वाले को पूछना चाहिए था कि यह क्या है, इसे कैसे खाते हैं और इसका स्वाद कैसा होता है। अगला प्रश्न, जल या जल। मुंह सारा जल उठा और आंखों में जल भर आया। यहाँ जल शब्द को दो अर्थों में इस्तेमाल किया गया है। पहला जल है जलना और दूसरा जल पानी। इसी तरह नीचे दिए गए शब्दों के भी दो अर्थ हैं। इन शब्दों का इस्तेमाल करते हुए एक-एक वाक्य बनाओ, पर ध्यान रहे वाक्य में वह शब्द दो बार आना चाहिए। दोनों बार उस शब्द का मतलब अलग निकलना चाहिए, जैसे ऊपर दिए गए वाक्य में जल। तो बच्चों यहाँ पे हमें शब्द दिए गए हैं हार, आना, उत्तर, फल, मगर और पर। तो आइए इन्हीं शब्दों से हम वाक्य बनाते हैं। तो पहला शब्द है हार। तो इसका वाक्य होगा, मैं जीत का हार पहनना चाहता था, पर हार गया। अगला, आना। ये लो चार आना और मार्केट से जल्दी आना। अगला है उत्तर। इसका वाक्य है, इस पहेली का उत्तर इसकी उत्तर दिशा में छिपा है। अगला शब्द है फल। इसका वाक्य है, ज़्यादा मीठा फल खाने का फल अच्छा नहीं होता। अगला शब्द मगर। मुझे चिड़ियाघर में मगर को देखना था, मगर नहीं दिखे। अगला शब्द पर। इसका वाक्य बनेगा,
मुझे मोर के पर चाहिए, पर नहीं मिले।
अगला है छांटो। कविता की वह पंक्तियाँ छांट कर लिखो जिनसे पता चलता है कि वह काबुली वाला कुछ शब्द अलग तरीके से बोलता था। तो इसका उत्तर है, तो हमको दो तोल छिमिया फकत चार आने की। अगला देखते हैं। अगला है, काबुली वाला कंजूस था। तो हम पंक्तियों में से लिखेंगे, मैं हूँ आदमी ना ऐसा वैसा, जा तू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूँ पैसा। अगला वाक्य, मिर्च बहुत तीखी थी। तो इसका उत्तर है, मुँह सारा जल उठा और आँखों में जल भर आया। काबुली वाले को मिर्च के बारे में नहीं पता था। इसका उत्तर है, लाल लाल पतली छीमी हो चीज़ अगर खाने की, तो हमको दो तोल छिमिया फकत चार आने की। सोचा क्या अच्छे दाने हैं, खाने से बल होगा, यह ज़रूर इस मौसम का कोई मीठा फल होगा। तो इससे पता चलता है कि काबुली वाले को नहीं पता था वो लाल लाल चीज़ क्या है। अगला वाक्य, काबुली वाले को 25 पैसे की मिर्च चाहिए थी। तो इसका उत्तर है,
एक चवन्नी फेंक और झोली अपनी फैलाकर, कुंजड़िन से बोला बेचारा ज्यों त्यों कुछ समझा कर।
अब अगला प्रश्न लेते हैं। चार आना, चवन्नी मतलब चार आना, चार आना मतलब पच्चीस पैसे, तो एक रुपया में कितने पैसे? तो एक रुपये में पच्चीस पैसे के चार सिक्के। अठन्नी मतलब आठ आना, इक्कन्नी मतलब एक आना, दुअन्नी मतलब दो आना। अगला प्रश्न, तुम कैसे पूछोगे? तुम बाजार गए, दुकानों में बहुत सी चीज़ें रखी हैं, तुम्हें दूर से ही अपनी मनपसंद चीज़ का दाम पता करना है, पर तुम्हें उस चीज़ का नाम नहीं पता। अब दुकानदार से दाम कैसे पूछोगे? तो इसका उत्तर है, हम उस चीज़ पर इशारा करके उसका दाम पूछेंगे। अगला प्रश्न, बातचीत के लिए काबुली वाले ने मिर्च को स्वादिष्ट फल क्यों समझ लिया? तो इसका उत्तर है, काबुली वाले ने पहले ऐसी कोई लाल मिर्च नहीं देखी थी। उसने यह सोचा कि हो सकता है ये लाल लाल पतली पतली कोई मौसम का मीठा फल है। अगला प्रश्न, सब्जी बेचने वाली ने क्या सोचकर उसे झोली भर मिर्च दे दी होगी? तो इसका उत्तर है, काबुली वाला अपनी भाषा में सब्जी वाली को नहीं समझा पा रहा था और सब्जी वाली को लगा कि वह लाल मिर्च उससे मांग रहा है, इसलिए उसने लाल मिर्च काबुली वाले को बेच दी। अगला प्रश्न, सारी मिर्चें खाने के बाद काबुली वाले की क्या हालत हुई होगी? इसका उत्तर है, जब काबुली वाला मिर्च को चबाने लगा, मिर्च ने थोड़ी ही देर में जीभ पर असर दिखाया और मुंह सारा जल उठा, आंखों में उसके जल भर आया। अगला प्रश्न, अगले दिन सब्जी वाली टमाटर बेच रही थी, क्या काबुली वाले ने टमाटर खाया होगा? इसका उत्तर है, अगर तो काबुली वाले को मालूम होगा कि ये टमाटर है तो शायद खरीद लेगा, पर अगर उसे नहीं मालूम होगा ये लाल लाल गोल गोल चीज़ टमाटर है तो वो इस बार ये गलती नहीं करेगा, वह टमाटर नहीं खरीदेगा। अगला प्रश्न, आगे पीछे कुंजड़िन से बोला बेचारा ज्यों त्यों कुछ समझाकर। इस पंक्ति को ऐसे भी लिख सकते हैं, बेचारा ज्यों त्यों कुछ समझाकर कुंजड़िन से बोला। अब इसी तरह इन पंक्तियों को फिर से लिखो, जैसे हमको दो तोल छिमिया फकत चार आने की। तो इसका उत्तर है, हमको चार आने की फकत छिमियाँ तोल दो। अगला, वह खाता ही रहा मिर्च की छीमी को सिसियाते। वह सिसियाता रहा और मिर्च की छीमी खाता ही रहा। अगला है, जा तू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूँ पैसा। जा तू अपनी राह सिपाही, मैं पैसा ही खाता हूँ। अगला है, एक काबुली वाले की कहते हैं लोग कहानी। लोग काबुली वाले की एक कहानी कहते हैं। अगला प्रश्न, कविता करो। अपने मन से बनाकर एक कविता यहाँ लिखो। तो बच्चों, इसका उत्तर आप स्वयं से करेंगे। मुंह में पानी। लाल लाल मिर्च देखकर काबुली वाले के मुंह में पानी आ गया। तुम्हारे मुंह में किन चीज़ों को देखकर या सोचकर पानी आ जाता है? तो बच्चों, इसका उत्तर भी आप स्वयं करेंगे। आप किसी भी खाने का स्वादिष्ट जो आपको बहुत पसंद हो, उसी खाने की चीज़ का आप यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, जिसको आपको नाम लेते ही मुंह में पानी आ जाता है।